नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार में इन दिनों सियासी सरगर्मियां काफी तेज हैं। सीट शेयरिंग को लेकर अब यहां पर सियासत तेज हो सकती है, लेकिन इससे पहले देखा जा रहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले कई गठबंधन टूटते बिखरते हुए नजर आ रहे हैं। हाल ही में हमने देखा कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव का साथ छोड़ दिया रालोद प्रमुख जयंत चौधरी ने। वहीं दूसरी ही तरफ बिहार में आरजेडी और जेडीयू का गठबंधन टूट गया। लेकिन अब सवाल ये उठते हैं, क्या ये गठबंधन एक बार फिर से बनता हुआ नजर आएगा या फिर नहीं? आखिरकार मुख्यमंत्री nitish kumar और पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav एक बार फिर से साथ में नजर आएंगे या नहीं? हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमारे सहयोगी दिनेश, जिनसे हम सवाल लेना चाहेंगे बिहार की इस सियासत के बारे में। कैसे देख रहे हैं दिनेश, जिस तरह से हमने देखा है कि 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट हुआ और फ्लोर टेस्ट में देखा गया कि बहुमत हासिल करने में कामयाब रहे nitish kumar और भारतीय जनता पार्टी। ऐसे में देखा गया कि 40 मिनट तक अपनी नाराजगी को जाहिर किया tejashwi yadav ने, लेकिन उस नाराजगी के बीच tejashwi yadav ये भी साफ तौर पर कह, अ, कह बैठे हैं, याद दिलाते हुए नजर आए हैं कि, अ, अगर आप अपनी बात को हमारे बीच रखे होते, अगर आपने एक भी बात हमसे कही होती तो हम अपने नेताओं से बातचीत करते, हम दूर हट जाते, बाहर से आपको समर्थन दे देते, लेकिन आपकी सरकार को हम गिरने नहीं देते। दूसरी ही तरफ यहाँ पर nitish kumar को लेकर उन्होंने एक और बात कही। उन्होंने ये भी कहा कि भविष्य में कभी बात बने या ना बने, लेकिन हमें जरूर याद कर लीजिएगा। और ऐसे में तेजस्वी के इस बयान को ये कहते हुए देखा जा रहा है कि आरजेडी के दरवाजे अब भी कहीं ना कहीं आने वाले समय में nitish kumar के लिए खुल सकते हैं।
देखिए, अ, जब nitish kumar ने ऐलान किया था कि वे एनडीए में शामिल हो रहे हैं, उस वक्त भी tejashwi yadav और तेज प्रताप यादव तो खास तौर पर, जिनका जो रवैया है वो उग्र देखने को मिलता रहता है, लेकिन शांति रख, रखते हैं, शांत रहते हैं और कहते नजर आते हैं कि आने वाला वक्त तय करेगा कि बिहार की राजनीति का भविष्य क्या होगा। nitish kumar के लिए किसी भी प्रकार के कटु वचन इस्तेमाल करते हुए नजर नहीं आते हैं और इससे साफ तौर पर अंदाज यही लगाया जा रहा है कि हो सकता है 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद tejashwi yadav को, आरजेडी को, तेज प्रताप यादव को फिर से उम्मीदें हों कि nitish kumar एक बार पलटी मार के फिर से चुनाव से पहले उनके पास आ जाएं, क्योंकि nitish kumar का जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड रहा है वो यही बयान करता रहा है। पिछले 20 साल की राजनीति में 15 साल तक जरूर भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार में रहे हैं, लेकिन दो बार आरजेडी के साथ भी सरकार बना चुके हैं। tejashwi yadav इसलिए भी याद दिलाना चाहते हैं, उन्होंने कुछ यहाँ पर नर्म लहजे में कटाक्ष किया कि हमें सुस्त मुख्यमंत्री जो है वो एक्सेप्ट नहीं था। आने वाले वक्त में हम ये याद दिलाना चाहते हैं कि जो वायदे किए थे उन वायदों पर सरकार काम करे। जब मुख्यमंत्री बने रहे थे nitish kumar, डिप्टी सीएम थे tejashwi yadav, तमाम जो रोजगार की बात थी विधानसभा सदन में खड़े होकर के अपने लंबे भाषण के दौरान ये कहते नजर आए कि युवाओं को रोजगार देने का काम नहीं रुकना चाहिए, गरीबों के लिए, किसानों के लिए जो योजनाएं लाने का जो प्रयास किया जा रहा था, जो फ्रेमवर्क बनाया जा रहा था, वो काम नहीं रुकना चाहिए, चाहे सरकार किसी भी हो। और ऐसे में आगे आने वाले वक्त में अब कहीं ना कहीं tejashwi yadav को ये उम्मीदें जरूर हैं कि चुनाव से पहले हो सकता है कि एक बार आरजेडी के खेमे के साथ फिर से nitish kumar साथ आ सकते हैं।
वाकई में जिस तरह से यहाँ पर tejashwi yadav ने बयान दिया, उस बयान पर अगर रुख कर लिया जाए तो tejashwi yadav ने साफ तौर पर कह दिया कि हमको जरूर याद कर लीजिएगा यदि आपकी बात बने या फिर ना बने। और तेजस्वी के इसी बयान को देखा जाए तो भविष्य में आश्वासन के तौर पर देखा जा रहा है nitish kumar के लिए। आखिरी छोटा सा सवाल यहाँ पर दिनेश लेना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले दर्शकों को यहाँ पर तेजस्वी के उस बयान से भी रूबरू कराना चाहेंगे कि आखिरकार फ्लो, फ्लो टेस्ट के दौरान सदन में उन्होंने क्या कुछ कहा था, देखिए जरा।
और हम लोग एकदम मजबूती के साथ खूंटा गाड़ के खड़े हैं कि आपने जो संकल्प, महोदय मुख्यमंत्री जी, आज तो आपसे हम कह ही सकते हैं ना, आप तो बुलाए नहीं, खुद ही चले गए गवर्नर हाउस, लेकिन आज हम इतना तो आपसे कह सकते हैं ना, इतना बात तो कह सकते थे कि आप बुला लेते, हम लोग बात कर लेते, नहीं है ठीक है तो उसका भी व्यवस्था कर देते। अगर हमारे सरकार से, हमारे मंत्रियों से दिक्कत है तो फिर से बाहर से समर्थन दे देते और कोई माई का लाल हिला देता उस सरकार को। ये मन में शंका मत पालिएगा। जब हमने आपसे कमिटमेंट कर दिया था तो मन में कभी भी शंका, आपके मन में भी हम बोलते थे कोई कंफ्यूजन होगा तो बुला करके बात कर लीजिए, दूर कर लीजिए। क्यों? क्योंकि हम आपको अपना परिवार समझते हैं, हम लोग समाजवादी परिवार के हैं मुख्यमंत्री जी, और इसको ध्यान में रखना चाहिए। विजेंद्र जी, विजय जी, सब लोग को बात रखना चाहिए। और हम कहना चाहते हैं, जो आप झंडा लेकर के चले थे कि मोदी जी को देश में रोकना है, आपका भतीजा झंडा उठा करके मोदी जी को बिहार में रोकने का काम करेगा। ये कोई, ये कोई पहली बार नहीं है, ये कोई पहली बार नहीं है मुख्यमंत्री जी, जो आप लोगों के साथ हम लड़ रहे हैं अकेले। हमारे साथ कांग्रेस है, माले है, महागठबंधन हम लोगों ने बनाया था 2020 में, और 20 में तो क्या रिजल्ट हुआ था उसी का ना पीड़ा आज मुख्यमंत्री जी का कि तीसरे नंबर का पार्टी हो गए। और चर्चा तो बाजार में भी चल रहा है। आप मुख्यमंत्री जी, एक और पूरी बिहार की जनता मीडिया के साथ ही है, अरे कब्जा छुड़वाने चले थे, अब तो खुद ही कब्जा इन पे हो गया।
अब देख लीजिए, लेकिन ले, <laughs> मीडिया, जितने मीडिया के लोग हैं, अरे कब्जा ना हो गया है, हाँ, आप लोगों पर कुछ लिखने देगा, कुछ बोलने देगा, तो अब तो कब्जा आप ही पे हो गया है। खैर जो भी अमित शाह जी कहते रहे हमारा तो दरवाजा बंद है, खैर उनका क्या, उनके बात में दम है, बात में दम है। खैर हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं और हम लोगों ने सत्रह महीने काम कर करके दिखाने का काम किया है।
आपने देखा कि किस तरह से तेजस्वी ने यहाँ पर अपनी बात को रखा, लेकिन अब आने वाले समय में 2025 में विधानसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव में अगर nitish kumar को फायदा नहीं मिलता है तो क्या एक बार फिर से पलटी मारेंगे?
देखिए प्रांशी, यहाँ पर बिहार की जो राजनीति है वो त्रिकोणीय बनी हुई है। ना तो बीजेपी के पास समर्थन है, बहुमत है, ना आरजेडी के पास है, और nitish kumar तो 2015 से लगातार फिसलते ही आ रहे हैं। ऐसे में tejashwi yadav ने जो कहा है कि यदि बात बने या ना बने हमें एक बार याद जरूर कर लीजिए, तो इसका साफ संकेत यही है कि भाई आगामी एक साल के बाद फिर से चुनाव होने वाले हैं और आपकी तो सीटें आएंगी नहीं, हम ये दावा कर रहे हैं। तो ऐसे में आगामी आने वाले वक्त में यहाँ पर फिर से सरकार बनाने की यदि ज़रूरत पड़े तो हमें याद कर लेना, क्योंकि हम हमेशा आपके लिए अवेलेबल रहने वाले हैं। तो इन तमाम बयानों से ये स्थिति स्पष्ट हो जाती है कि nitish kumar के लिए, चाहे nitish kumar को यहाँ पर बदनाम जरूर किया जा रहा है बिहार की राजनीति में, पलटू राम और तमाम जो ऐसे नाम दिए जा रहे हैं, लेकिन दोनों पार्टियां सॉफ्ट कॉर्नर जरूर रखे हुए हैं अपने दिल में और आने वाले वक्त में किसी भी मौके पर चौका लगाने से चूकने की जो सूरत में नहीं दिखाई दे रहे हैं।
वाकई में फिलहाल देखा जाए तो nitish kumar और tejashwi yadav की अलग-अलग रणनीतियां नजर आ रही हैं और पाला बदलते हुए यहाँ पर कई विधायक नजर आए। फ्लोर टेस्ट के दौरान ही हमने देखा कि आरजेडी के कुछ विधायक, तीन विधायक जेडीयू में शामिल हो गए और उन्होंने nitish kumar को समर्थन दे दिया। 243 में से एक सौ उनतीस का बहुमत प्राप्त किया था nitish kumar ने। अब यही देखना होगा क्या 2025 में एक बार फिर से पलटी मारेंगे, विधानसभा चुनाव है और ऐसे में आरजेडी जेडीयू एक बार फिर से साथ नजर आएगी या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।